नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं SUN TV NETWORK के बारे में, जिनके हाल ही में रिजल्ट जारी हुए हैं। आपको बताना चाहेंगे कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को पाँच रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड दिया है, तो जिनके पास भी शेयर है उनको प्रति शेयर के हिसाब से पाँच रुपये का डिविडेंड मिलेगा। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम रिजल्ट्स को देख लेते हैं। ये जो रिजल्ट हैं वो कंसोलिडेटेड हैं, आंकड़े हैं वो करोड़ में हैं। सबसे पहले रिजल्ट के फॉर्मेट को देख लेते हैं। तो जो सबसे लास्ट में कॉलम दिख रहा है वो मार्च बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। जो सेकंड नंबर पे कॉलम है वो दिसंबर बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। जो फर्स्ट नंबर पे कॉलम है उसमें मार्च इक्कीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं टोटल इनकम को। तो मार्च बीस क्वार्टर में इनकम हुई थी आठ सौ अठारह करोड़ की, जो कि दिसंबर बीस में हो गई एक हज़ार उनसठ करोड़ की, और मार्च इक्कीस क्वार्टर में हो गई आठ सौ उन्यासी करोड़ की। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि ईयर ऑन ईयर में इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस की, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की इनकम की, तो वहाँ पर हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में कमी होती हुई नजर आ रही है। एक्सपेंसेस को देख लेते हैं तो मार्च बीस क्वार्टर में चार सौ तिरानवे करोड़ के एक्सपेंसेस थे, जो कि दिसंबर बीस में चार सौ बासठ करोड़ के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में तीन सौ बावन करोड़ के हो गए। तो यहाँ पर हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस जो है वो घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात करते हैं अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस यानी कि दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो यहाँ पर भी हमें एक्सपेंसेस जो है वो घटते हुए नज़र आ रहे हैं। तो अगर ओवरऑल यहाँ पर इनकम और एक्सपेंसेस की बात करें तो ईयर ऑन ईयर में इनकम बढ़ी है और एक्सपेंसेस घटे हैं। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को। तो बात करते हैं सेवन्थ नंबर पॉइंट की, प्रॉफिट बिफोर टैक्स की। तो मार्च क्वार्टर बीस में तीन सौ इक्कीस करोड़ के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस में पाँच सौ छियानवे करोड़ के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में पाँच सौ तैंतालीस करोड़ के हो गए। तो अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स की ईयर ऑन ईयर में बात करें यानी मार्च बीस से मार्च इक्कीस में, तो यहाँ पर हमें बढ़े हुए नजर आ रहे हैं। और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस को देखें तो वहाँ पर हमें profit before tax quarter on quarter में घटते हुए नजर आ रहे हैं। नाइन्थ नंबर पॉइंट को देख लेते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को। तो मार्च क्वार्टर बीस में दो सौ पैंतालीस करोड़ के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में चार सौ पैंतालीस करोड़ के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में चार सौ सतासी करोड़ के हो गए। तो अगर हम देखें तो हमें ईयर ईयर ऑन ईयर यानी कि मार्च बीस से मार्च इक्कीस में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी कि नेट प्रॉफिट दुगने होते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में नेट प्रॉफिट की, तो वहाँ पर भी हमें वृद्धि दिखाई दे रही है। तो ओवरऑल अगर हम रिजल्ट्स को देखते हैं तो हमें ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, प्रॉफिट बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। तो कंपनी और शेयर होल्डर दोनों के लिए बढ़िया है कि कंपनी ने जो है प्रॉफिट्स जो है डबल करके दिखाए हैं ईयर ऑन ईयर में। कंपनी के एसेंशियल्स को देख लेते हैं तो जो मार्केट कैप है वो है बीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस करोड़ की। नंबर ऑफ शेयर जो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं वो है उनतालीस दशमलव चार एक करोड़। शेयर का पीबी रेशियो है तीन दशमलव एक तीन का और डिविडेंड यील्ड है चार दशमलव सात प्रतिशत का। कैश रिजर्व की बात करें तो पाँच सौ अट्ठाईस दशमलव आठ दो करोड़ के कैश रिजर्व हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग है पचहत्तर प्रतिशत की। सेल्स ग्रोथ है माइनस सात दशमलव जीरो सात प्रतिशत का और आर ओ सी जो है वो बत्तीस दशमलव छः चार प्रतिशत की है। एंटरप्राइज वैल्यू को देख लेते हैं तो वो है बीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे दशमलव जीरो चार करोड़। शेयर का जो पीई रेशियो है वो है पंद्रह दशमलव आठ पाँच, तो पीई काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। फेस वैल्यू की बात करते हैं तो वो पाँच रुपये है और बुक वैल्यू एक सौ उनहत्तर दशमलव आठ सात रुपये है। कंपनी पर कर्जे की बात करें तो ज़ीरो करोड़ के हैं, यानी कि कंपनी डेब्ट फ्री है, कर्ज मुक्त है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। ईपीएस को देखते हैं तो तैंतीस दशमलव पाँच एक रुपये है, आर ओ ई चौबीस दशमलव आठ जीरो प्रतिशत का है, प्रॉफिट ग्रोथ माइनस एक दशमलव छः पाँच प्रतिशत का है। लास्ट ट्रेडिंग प्राइस की बात करते हैं तो पाँच सौ बत्तीस रुपये पंद्रह पैसे है। लास्ट ट्रेडिंग डे के परफॉर्मेंस की बात करें तो जीरो दशमलव एक तीन प्रतिशत के पॉजिटिव रिटर्न्स रहे। अगर बात करते हैं हम 52 वीक्स हाई यानी बावन हफ्तों के उच्चतम स्तर की, तो पाँच सौ सत्तर रुपये चालीस पैसे, जो कि आठ फरवरी दो हज़ार इक्कीस को बना था। अगर बात करते हैं 52 वीक्स के लो यानी बावन हफ्तों के निम्न स्तर की, तो वह तीन सौ अड़सठ रुपये, जो कि सोलह जून दो हज़ार बीस को बना था। अब हम देख लेते हैं डिलीवरेबल क्वांटिटी का प्रतिशत, तो वह है छत्तीस दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत, यानी कि जितने भी शेयर जो है लास्ट ट्रेडिंग, ट्रेडिंग डे पर ट्रेड हुए थे उसमें से लगभग छत्तीस प्रतिशत की डिलीवरी शेयर होल्डर्स के द्वारा उठाई गई है। तो डिलीवरेबल क्वांटिटी का प्रतिशत भी अच्छा नज़र आ रहा है। अब फाइनेंशियल ट्रेंड्स को देख लेते हैं तो 2017 में कंपनी का रेवेन्यू था दो दशमलव आठ तीन हज़ार करोड़, जो कि 2018 में बढ़कर हो गया तीन दशमलव एक तीन हज़ार करोड़, 2019 में बढ़कर हो गया चार दशमलव जीरो तीन हज़ार करोड़ और 2020 में हो गया तीन दशमलव सात आठ हज़ार करोड़। तो यहाँ पर हम देखते हैं तो हमें रेवेन्यू सत्रह अठारह उन्नीस में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन बीस में इसमें कमी आई है। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट को, तो 2017 में थे एक दशमलव जीरो तीन हज़ार करोड़ के प्रॉफिट, 2018 में बढ़कर हो गए एक दशमलव एक चार हज़ार करोड़ के प्रॉफिट, 2019 में बढ़े और एक दशमलव चार तीन हज़ार करोड़ के प्रॉफिट हो गए और 2020 में एक दशमलव तीन नौ हज़ार करोड़ के हो गए। तो यहाँ पर सत्रह अठारह उन्नीस में हमें प्रॉफिट बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं उन्नीस से बीस की, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट जो है उसमें मामूली सी गिरावट होती हुई नज़र आ रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं तो प्रमोटर्स की होल्डिंग जून बीस में थी पचहत्तर प्रतिशत की, जो कि मार्च इक्कीस में भी बनी हुई है। एफ I I की होल्डिंग्स को देखें तो दस दशमलव तीन दो प्रतिशत से घटकर आठ दशमलव नौ आठ प्रतिशत हुई है, तो एफ I I की होल्डिंग्स में गिरावट आई है। डी I S की होल्डिंग पाँच दशमलव छः दो प्रतिशत से घटकर चार दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत हुई है, तो डी I S की होल्डिंग्स में भी कमी आई है। और पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो नौ दशमलव जीरो छः प्रतिशत से बढ़कर ग्यारह दशमलव नौ सात प्रतिशत हुई है, तो पब्लिक होल्डिंग में वृद्धि हुई है। तो यहाँ पर अगर हम ओवरऑल रिजल्ट्स की बात करते हैं तो ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस हमें बेहतर होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट जो है वो दुगने हुए हैं। तो ये कंपनी के रिजल्ट्स थे। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।